ब्रो एक क्वेश्चन मेरा भी है, हाई voltage केबल्स capacitor जैसे चार्ज कैसे रहती है? तो गाइस ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछा गया है। आप सभी जानते हैं कि इस चैनल पर एक सीरीज चल रही है जिसमें मैं आपकी कमेंट्स को पिक करता हूं और उससे रिलेटेड ही नेक्स्ट वीडियो अपने इस चैनल पर अपलोड करता हूं। तो आज की वीडियो का हमारा यही टॉपिक होने वाला है कि जो भी हमारी high tension high voltage cables होती हैं वो capacitor जैसे चार्ज कैसे रहती है। I am Vishal, electrical and electronics engineer. Let's start the video. सबसे पहले हम देखते हैं कि एक नॉर्मल capacitor कैसे फॉर्म किया जाता है। तो जब भी हम दो चार्जिंग plates के बीच में एक dielectric medium लगाते हैं, वो dielectric medium चाहे आपकी एयर हो, पेपर हो, प्लास्टिक हो, जब हम दो चार्जिंग प्लेट के बीच में एक dielectric medium रख देते हैं तो हम इस चीज़ को capacitor बोलते हैं। अब यही capacitor आपकी लाइन के अंदर भी फॉर्म हो रहा होता है। होता क्या है कि इन लाइन के अंदर जो है लाखों में और हज़ारों में जो voltage और जो current है वो ट्रेवल कर रहा होता है, जिसकी वजह से जो आपके conductors हैं ये चार्ज रहते हैं। अब ये दो जो तीन conductors हैं एक पर्टिकुलर डिस्टेंस के साथ हैं। अभी जो डिस्टेंस है इनके बीच में होती है एयर। अब जब दो चार्जिंग plates के बीच में एयर आ गई तो एयर यहाँ पर dielectric का काम करने लग जाती है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो है एक इमेजिनरी capacitor फॉर्म होता है। अभी जो दो लाइंस के बीच में जो capacitor फॉर्म हो रहा है हम इसे लाइन टू लाइन capacitance बोलते हैं। अब आपकी जो अर्थ है गाइस ये जीरो पोटेंशियल पर होती है और आपकी जो ऊपर वाली लाइन जा रही है, लास्ट वाली लाइन, ये एक पर्टिकुलर पोटेंशियल पर है। अब इनके बीच में भी एक potential difference create हो रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर भी एक capacitance फॉर्म होता है। इस capacitance को गाइस हम कहते हैं ग्राउंड capacitance. अब गाइस ये जो capacitance हमारी लाइन के अंदर फॉर्म हो रहे हैं, चाहे वो लाइन टू ग्राउंड capacitance हो या आपका लाइन टू लाइन capacitance हो, इसका एक ही एडवांटेज होता है हमारे लिए। अब वो एडवांटेज गाइस होता क्या है कि हमारे घर के अंदर जितने भी लोड हैं, चाहे वो आपकी मशीन हो, फैन हो, आपके फ्रिज हो, ये सारे इंडक्टिव लोड होते हैं। अब इंडक्टिव लोड जब भी हम इनके इन लाइन्स में लेके आते हैं तो हमारे जो पावर फैक्टर है लाइन का वो उसमें चेंजेस आने स्टार्ट हो जाते हैं। अभी जो इंडक्टिव लोड की वजह से जो पावर फैक्टर में चेंजेस आ रहे हैं इसको कंपेंसेट करता है हमारा ये capacitance. तो ओनली वन एडवांटेज ही हमें ये जो है प्रोवाइड कराता है, जो हमारी लाइन है इसका जो पावर फैक्टर है उसको इंप्रूवमेंट करता है। अब गाइस इसके अगर डिसएडवांटेजेस की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा इसके डिसएडवांटेजेस होते हैं हमारी लाइन में। पहला डिसएडवांटेजेस गाइस यही है कि ये फेरेंटे इफेक्ट को लेके आता है हमारी लाइन में। फेरेंटे इफेक्ट की वजह से होता क्या है कि गाइस अगर आप इन लाइन के अंदर से अगर फॉर एग्जांपल आपने 100 वोल्ट सेंड करा तो आपको रिसीविंग एंड पर 110 वोल्ट या आपको 120 वोल्ट देखने को मिलेगा। मीन सेंडिंग voltage कम है और रिसीविंग voltage ज़्यादा हो रही है, तो इस कंडीशन में जो हमारे ट्रांसफार्मर्स लगेंगे, जो हमारे रिसीविंग एंड पे ट्रांसफार्मर लगेंगे पर्टिकुलर लेवल के लिए लगे थे, बट उस पर अगर आपका voltage इंक्रीज हो रहा है, रिसीविंग एंड का voltage इंक्रीज हो रहा है, तो उसके ऊपर लोड आएगा जिसकी वजह से वो डैमेज हो सकते हैं। इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए हम शंट रिएक्टर इसमें यूज़ करते हैं अपनी लाइन में फेरेंटे इफेक्ट को रिड्यूस करने के लिए इन capacitor की वजह से जो आता है। यहाँ पर एक जो है चार्जिंग current भी आता है जिसकी वजह से हमारी लाइन की जो एनर्जी है वो काफ़ी ज़्यादा वेस्ट हो जाती है, क्योंकि हमारे capacitors फॉर्म हो रहे हैं तो यहाँ पर जो है एक चार्जिंग current भी आएगा, क्योंकि जो capacitor है वो चार्ज होता है, तो जिसकी वजह से जो हमारी लाइन का जो current है वो डिक्रीज होना स्टार्ट होता है, एक नेग्लिजिबल अमाउंट में ही वो कम होता है, बट ये जो एनर्जी है वो ड्रॉप हो रही है, तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो है वेस्टेज ऑफ एनर्जी हमें देखने को मिलती है। तो गाइस ये कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेज होते हैं इस capacitance के फॉर्म होने के।
I hope guys वीडियो आपको ये नॉलेजेबल लगी होगी। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और आप अपना एक क्वेश्चन मेरे को जरूर कमेंट करें, मैं उसको अपने नेक्स्ट वीडियो के लिए पिक करूंगा, क्योंकि मैं ये जो सीरीज है इसको कंटिन्यू रखना चाहता हूं ताकि आपकी जो नॉलेज है, आपकी जो क्वेश्चंस हैं उसको मैं आपको जो है क्लियर कर सकूं। आई होप गाइज ये आप वीडियो आपको नॉलेजेबल लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then thank you.